गिरावट रही है। Hello friends, welcome to trendlinestocks। और देखिए कॉन्सेंसस फेल हो गया आज मार्केट में। कल किस तरीके से एक आम राय बन रही थी मार्केट में कि एचडीएफसी बैंक की वजह से बैंक निफ्टी एक नए हाई पर पहुंचेगा और बहुत बड़ी तेजी बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिल सकती है। और ये कॉन्सेंसस जो मार्केट में बन रहा था ये एक बहुत स्ट्रांग कन्विक्शन पैदा कर रहा था कि हाँ शायद, क्योंकि बाकी सारे सेक्टर्स में जहां जहां रिजल्ट आए हैं वहां पर तेजी हमने ऑलरेडी देख ली थी एंड रिजल्ट का इंपैक्ट ही एक बहुत बड़ा इवेंट था इस पूरे अक्टूबर के अंदर जो हम ऑलरेडी देख चुके थे। लेकिन मार्केट्स ने देखिए उस कॉन्सेंसस को फेल करके और बिल्कुल उल्टी दिशा में चल के दिखाया है। INFOSYS लिमिटेड ने ऑलरेडी एक तेजी दिखा दी थी अपने रिजल्ट्स के बाद में, लेकिन वापस से आज यहां पर एक इतना हैवी मोमेंटम बनाए कि 1799 पर एक नया ऑल टाइम हाई यहां पर INFOSYS ने लगा के दिखाया है। सबसे बड़ी बात क्या है कि जहां ऑल टाइम हाई है अप्रोक्सीमेटली वहीं पर last trading price and closing आती हुई दिखाई दी है तकरीबन 5% के आसपास। तो जो मूव एक्सपेक्ट जिस सेक्टर से किया था उस सेक्टर ने तो आज बिल्कुल कुछ करके नहीं दिखाया। एक हालांकि बबल जरूर था मार्केट के अंदर शुरुआती कुछ मिनटों में, वो बबल बस्ट हुआ एंड सस्टेन नहीं कर पाया अपने लेवल्स को, यानी कि 40,000 के लेवल्स बैंक निफ्टी नहीं छू पाया, उससे पहले ही वहां पर वीकनेस आती गई। एंड जिस तरीके से कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशंस को शिफ्ट किया 21 अक्टूबर की एक्सपायरी में, वो हम ज्यादा डिटेल में देखेंगे आज की निफ्टी टुमारो की वीडियो में, वहां से बैंक निफ्टी के अंदर वीकनेस बनती चली गई। लेकिन अच्छी बात यहां पर भी एक निकल के आ रही है जो मैं डिस्कस करूंगा आज की वीडियो में, वो देखना मत भूलिएगा। तो फिलहाल देखिए यहां पर जो हम लोग बात करने जा रहे हैं वो है INFOSYS लिमिटेड के ऊपर, जहां पर एक नए ऑल टाइम हाई लगे हैं। एंड यहां पर सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस अगर आप देखेंगे तो उससे भी ज्यादा हैरानी होगी कि यहां पर तकरीबन 72% के आसपास की डिलीवरी परसेंटेज आ रही है। तो इन लेवल के बावजूद भी आपके पास में एक बहुत स्ट्रांग बेस बना हुआ है कि आप आने वाले टाइम में भी इस स्टॉक के अंदर पोजीशन बना के चल सकते हैं। और देखिए ये टेम्परेरी मूव नहीं है, ये अगर टेम्परेरी मूव होता तो सिर्फ और सिर्फ INFOSYS के अंदर आपको तेजी बनती हुई दिखाई देती, लेकिन एक्चुअली में क्या हुआ है ये मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिए यहां पर अगर आप निफ्टी आईटी देखेंगे, निफ्टी आईटी के अंदर जितने भी स्टॉक्स हैं, INFOSYS, टेकएम, एम्फेसिस, उसके बाद एलटीटीएस और TCS, माइंडट्री, विप्रो, कोफोर्ज, सभी में आपको एक ग्रीन साइन दिखाई दिया, केवल और केवल HCL टेक में एंड एलटीआई में छोड़ के। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट की बात यही है कि यहां पर निफ्टी आईटी में वापस से एक तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है, जबकि इसके रिजल्ट्स मोस्ट जो प्रोमिनेंट कंपनीज है उनके रिजल्ट्स आ चुके हैं और यहां पर हमें पता है कि कोई ऐसा बड़ा इवेंट नहीं है जिसकी वजह से सेक्टर ड्राइव करता हुआ दिखाई दे। बावजूद इसके बाकी सेक्टर के मुकाबले यहाँ पर पैसा आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो फोकस में जो अब रहेगा निफ्टी आईटी ही रहेगा और INFOSYS के अंदर जो डिलीवरी परसेंटेज है वो बहुत स्ट्रांग कन्विक्शन पैदा कर रही है। अगर आप इसको कंपेयर करेंगे बैंक निफ्टी से तो बिल्कुल उल्टी कहानी आपको दिखाई दे जाएगी। बैंक निफ्टी के अंदर एचडीएफसी बैंक से जिससे सबसे ज्यादा उम्मीद थी वो एक्चुअली आज सबसे बड़ा अंडर परफॉर्मर रहा है। तेरह रुपए की गिरावट के साथ में तकरीबन 0.76 परसेंट की गिरावट यहां पर देखने को मिली है। साथ दिया कोटक महिंद्रा बैंक ने। इसके अलावा यहां पर जो एक्शन परफॉर्म देखने को मिला है वो छोटे बैंकों में देखने को मिला है, जैसे RBL bank, IDFC first bank, Bandhan bank, AU small bank and PNB के अंदर सारा दिन आज चर्चा जारी रही, क्योंकि यहां पर काफी अच्छी तेजी, तकरीबन आप देखेंगे आठ परसेंट की तेजी यहां पर पीएनबी के अंदर देखने को मिली है। तो ये बेसिकली आज का आलम रहा है जो जिसने सबको सरप्राइज किया एक्चुअली में मार्केट के अंदर। एंड यहां से फर्दर एक चीज हमें दिखाई दे गई है कि INFOSYS आने वाले टाइम में भी आपको एक बहुत बड़े मूव की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। देखिए, पहला कंफर्टेबल पोजीशन हमारे पास में दिखाई दे रही थी क्योंकि इसके अंदर डिलीवरी परसेंटेज 72 परसेंट के आसपास आती हुई दिखाई दी, जो हमने अभी एनएसई के स्टैट्स पर देखा है। दूसरी अगर हम बात करें तो इसका आरएसआई अभी भी स्टिल इतनी तेजी के बावजूद भी एक बहुत कंफर्टेबल लेवल पर है। एंड यहां पे आरएसआई के पास में एक अच्छा खासा हेड हेडरूम है, कम से कम 10 पॉइंट्स का, और ये अगर 80 के लेवल को टच करता है तो ये स्टॉक आपको 1900 तक के भी लेवल दिखा सकता है ट्रांचेस के अंदर। आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में अगर ये रैली जारी रहती है तो मुझे ऐसा लगता है INFOSYS एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर होगा पूरी निफ्टी आईटी का, जो इस BREAKOUT को, इस बेसिकली इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके 1900 तक के लेवल आपको दिखा सकता है। तो यहां पर पूरी तरीके से क्लियरली ये चीज दिखाई दे रही है कि आप इसके अंदर बाइंग साइड के अंदर पोजीशंस बना सकते हैं। और देखिए, एक बार ये इन लेवल को क्रॉस कर जाए, यानी कि 1800 लेवल से ऊपर निकल जाए, तो बहुत स्ट्रांग कन्विक्शन होगा कि 1900 तक जा सकता है कुछ ट्रेडिंग सेशंस में, और फिर आपको स्टॉप लॉस भी बहुत छोटा लगाना होगा। तो इस तरीके से देखिए चार्ट पैटर्न जो है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग है। तो इसलिए देखिए INFOSYS के अंदर जो है पॉजिटिव साइड में आपको बाइंग एक्शन ही आता हुआ दिखाई दे सकता है आने वाले टाइम में, क्योंकि इस लेवल को, इस बॉक्स फॉर्मेशन को जैसे ये ब्रेक करेगा और बड़े टारगेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस सरप्राइज मूव ने आज INFOSYS को बेसिकली काफी अच्छी तेजी दिखाई है। 1800 के लेवल को टच करने में केवल एक रुपये ये नीचे रह गया, 1799 का आज इसका ऑल टाइम हाई लगा है। तो ऑल ओवर देखिए ये वो मूव है INFOSYS के अंदर जिसको ट्रैक करना बेहद जरूरी हो गया है अब आने वाले टाइम में। एंड दिवाली से पहले ये एक बहुत बड़ा मूव आपको दिखा सकता है जो इस स्टॉक को देखिए 2000 प्लस के लेवल पर ले जा सकता है। तो उसको बिल्कुल फोकस में रखिएगा और ये स्टॉक रहेगा बेसिकली आने वाले 15 दिन के लिए सबसे mega performer of Nifty IT. तो देखिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके सामने बहुत जल्द अब से कुछ ही देर में आती हुई दिखाई देंगी Trend Line Stocks पर। तो स्टिल आपसे ये चीज कहना चाहूंगा, अभी तक आपने Trend Line Stocks नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बराबर में दिया बेल आइकन जरूर दबा दें जिससे अपनी कोई भी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए। मिलता हूं आपसे एक और वीडियो में, till then thank you, bye bye.